Welcome to study 24 Udaipur. इस वीडियो में हम लोच की अवधारणा, कंसेप्ट ऑफ Elasticity, इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे। इसके अंतर्गत हम एक तो मांग की लोच और दूसरा पूर्ति की लोच, Elasticity ऑफ डिमांड और Elasticity ऑफ सप्लाई, इन दोनों टॉपिक को आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। पिछली क्लासों में हमने मांग का नियम और पूर्ति का नियम पढ़ा था। आज हम देखो सबसे पहले स्टार्ट करने वाले हैं मांग की लोच। देखिए, मांग के नियम में हमने पढ़ा था कि अगर मांग को प्रभावित करने वाले अन्य तत्व अगर स्थिर रहते हैं तो ऐसी स्थिति में किसी वस्तु की कीमत अगर बढ़ेगी, प्राइस अगर बढ़ेगी, तो उसकी जो डिमांड है, मांग है, वो क्या होगी, कम हो जाएगी। और कीमत अगर कम होती है किसी वस्तु की तो उस वस्तु की जो मांग है वो क्या होगी, बढ़ जाएगी। मांग के नियम में हमने पढ़ा था कीमत और मांग के बीच में विपरीत संबंध पाया जाता है, लेकिन हमने ये नहीं पढ़ा था कि कीमत में परिवर्तन होने से मांग में कितना परिवर्तन होगा। ठीक है, किसी वस्तु की कीमत और मांग के बीच में विपरीत संबंध पाया जाता है, इसका अध्ययन हमने किया था। लेकिन कीमत में परिवर्तन से मांग में जो परिवर्तन होगा वो हमेशा एक जैसा नहीं होगा। कहने का मतलब कीमत की तुलना में मांग में परिवर्तन ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, बराबर भी हो सकता है, कोई भी स्थिति हो सकती है। तो कीमत में परिवर्तन से मांग में जो परिवर्तन होता है उसको मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, मांग की लोच का। ठीक है, मांग की कीमत लोच का। जब हम मांग की लोच की बात करते हैं तो मांग की लोच का संबंध तीन बातों से होता है। एक होता है हमारा मांग की कीमत लोच से, दूसरा होता है मांग की आय लोच से, और तीसरा होता है आड़ी या तिरछी लोच से। ठीक है, मांग की जो लोच होती है वो तीन प्रकार की होती हैं। फर्स्ट हमारी है कीमत लोच, दूसरी हमारी है आय लोच इनकम Elasticity, और तीसरी हमारी है क्रॉस Elasticity आड़ी लोच। सबसे पहले अगर हम कीमत लोच की बात करें, तीनों की परिभाषा आपको पता होनी चाहिए। कीमत लोच का मतलब क्या हो गया, किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने से उस वस्तु की मांग में जो परिवर्तन होता है उसको मापना क्या कहलाता है, कीमत लोच। ठीक है, कीमत में परिवर्तन से मांग में जो परिवर्तन होगा उसका माप क्या कहलाता है, कीमत लोच। या हम ऐसे कह सकते हैं कि किसी वस्तु की कीमत में आनुपातिक परिवर्तन से उस वस्तु की मांग में जो आनुपातिक परिवर्तन होता है, मांग में जो प्रतिशत परिवर्तन होता है, ठीक है, आनुपातिक या प्रतिशत दोनों की बात है, तो कीमत में प्रतिशत परिवर्तन होने से वस्तु की मांग में जो प्रतिशत परिवर्तन होगा उसे हम क्या कहेंगे, कीमत लोच कहेंगे। तो आगे हमारा जो अध्ययन होगा वो मुख्य रूप से किसके ऊपर हम फोकस करेंगे ज्यादा, कीमत लोच के ऊपर। जब हम आय लोच को परिभाषित करते हैं, इनकम Elasticity, तो ये एक तरह से क्या बताती हैं कि उपभोक्ता की आय में परिवर्तन होने से वस्तु की मांग में जो परिवर्तन होता है उसका माप, ठीक है। आय में प्रतिशत परिवर्तन होने से मांग में जो प्रतिशत परिवर्तन होता है, उपभोक्ता की आय में प्रतिशत परिवर्तन होने से किसी वस्तु की मांग में जो प्रतिशत परिवर्तन होता है उसे हम क्या कहते हैं, मांग की आय लोच कहते हैं। जब हम आड़ी लोच की बात करते हैं, तिरछी लोच की बात करते हैं, इंग्लिश में इसको हम कहते हैं क्रॉस Elasticity. इसका मतलब किसके साथ में है, संबंधित वस्तुओं के साथ में, जो रिलेटेड गुड्स हमने पढ़े थे, चाहे वो स्थानापन्न है चाहे वो पूरक है, सब्स्टिट्यूट या कॉम्प्लीमेंट्री जो गुड्स होती हैं। तो इनके संदर्भ में अगर हम देखें तो किसी एक वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने से दूसरी वस्तु की मांग में जो परिवर्तन होता है उसका माप क्या कहलाता है, आड़ी लोच या तिरछी लोच। या अगर हम ऐसा कहें तो एक्स वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन होने से वाई वस्तु की मांग में जो प्रतिशत परिवर्तन होगा उसे हम क्या कहेंगे, मांग की आड़ी लोच कहेंगे। तो तीनों की परिभाषाएं आपको समझ में आगे होगी। तो कीमत लोच क्या होती है, आय लोच क्या होती है, आड़ी लोच क्या होती है। तो जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था कि मांग की जो कीमत लोच होती है, ठीक है, वो एक तरह से क्या बताती हैं कि किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन के कारण उसकी मांग की अनुक्रियात्मकता, ठीक है, अनुक्रियात्मकता का मतलब क्या हो गया कि कीमत में परिवर्तन होने से, कीमत में परिवर्तन होने के कारण उसकी मांग में कितना परिवर्तन होता है, ठीक है, उसको मापना एक तरह से हम क्या कह सकते हैं, मांग की कीमत लोच कहते हैं। तो मांग की कीमत लोच की अगर आप परिभाषा देना चाहो सिंपल शब्दों में तो हम ऐसे भी दे सकते हैं कि किसी वस्तु की मांग में प्रतिशत परिवर्तन को उस वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन से भाग देके प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। जैसे देखिए, अगर हम ऐसा कहें कि किसी वस्तु की कीमत में जो परिवर्तन हुआ है वो कितना परिवर्तन हुआ है, दस प्रतिशत, ठीक है। उदाहरण मान लिया हमने तो कीमत में अगर दस प्रतिशत परिवर्तन हुआ है और उस वस्तु की मांग में जो परिवर्तन हुआ है वो कितना हुआ है, माना कि बीस प्रतिशत। यहाँ पे हम कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है। इस दस प्रतिशत की तुलना में हम कम भी मान सकते थे, ज्यादा भी मान सकते हैं, बराबर भी मान सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। कीमत में, किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन होता है उसकी तुलना में मांग में परिवर्तन ज्यादा हो सकता है, कम हो सकता है, बराबर हो सकता है, बिल्कुल परिवर्तन नहीं हो, कोई भी स्थिति संभव हो सकती है। तो एक उदाहरण में हमने मान लिया तो किसी वस्तु की कीमत में अगर दस प्रतिशत का परिवर्तन हो और उस वस्तु की मांग में बीस प्रतिशत का परिवर्तन हो तो ये किसको प्रदर्शित करता है, मांग की कीमत लोच को। और मांग की कीमत लोच को जब हम सूत्र के रूप में प्रदर्शित करते हैं तो हमारा सूत्र क्या बन जाएगा, किसी वस्तु की मांग में आनुपातिक परिवर्तन या किसी वस्तु की मांग में प्रतिशत परिवर्तन ठीक है, इस प्रतिशत परिवर्तन में हम किसका भाग दे देंगे, किसका डिवाइड कर देंगे, वस्तु की कीमत का। ठीक है, कीमत में प्रतिशत परिवर्तन, ये हमारा फॉर्मूला हो जाएगा। मांग की कीमत लोच को मापने का फॉर्मूला क्या बन जाएगा, मांग में प्रतिशत परिवर्तन अपॉन कीमत में प्रतिशत परिवर्तन। ये पूरा आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो नोट्स में, ये पूरा हो जाएगा आपका परिवर्तन। मांग की आय लोच का सूत्र क्या बन जाएगा, इनकम Elasticity का, मांग में प्रतिशत परिवर्तन अपॉन बस कीमत की जगह आप यहाँ पे क्या लिख लोगे, आय में प्रतिशत परिवर्तन। तो ये क्या हो जाएगा, मांग की आय लोच। और मांग की तिरछी लोच का जो फॉर्मूला है वो हमारा क्या बन जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या ले लेंगे, देखो एक्स वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन, ठीक है, एक्स वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन, सॉरी या ऊपर मांग लिखना पड़ेगा आपको, एक्स वस्तु या वाई वस्तु कुछ भी मान लीजिए आप, एक्स वस्तु की मांग में प्रतिशत परिवर्तन, ठीक है, कोई एक वस्तु हमने ली है उसकी मांग में प्रतिशत परिवर्तन को देख रहे हैं और कीमत किसी दूसरी वस्तु की, माना कि वाई वस्तु ले लेते हैं हम, तो वाई वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन होने से एक्स वस्तु की मांग में जो प्रतिशत परिवर्तन होता है, ये इसका आप अपोजिट भी कर सकते हो, एक्स वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन से वाई वस्तु की मांग में प्रतिशत परिवर्तन, ठीक है, किसी भी तरीके से हम लिख सकते हैं। तो ये आपका हो गया मांग की लोच ज्ञात करने का फॉर्मूला। और एक फॉर्मूला हम इस तरीके से बना सकते हैं, देखिए वस्तु की मांग में प्रतिशत परिवर्तन, तो प्रतिशत परिवर्तन आपको निकालना तो सबसे पहले आप क्या देखोगे कि मांग में परिवर्तन कितना हुआ, उसको हम लिख लेंगे डेल्टा क्यू, ठीक है, ये ट्रायंगल बना रखा है, क्यू बना रखा, इसका मतलब क्या हुआ, मांग में परिवर्तन कितना हुआ अपॉन पहले मांग कितनी थी, इसको हम लिख लेंगे क्यू और इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, हंड्रेड से, ठीक है, तो इससे क्या आ जाएगा हमारे पास में, मांग में प्रतिशत परिवर्तन आ जाएगा। इसी तरीके से हम कीमत में प्रतिशत परिवर्तन भी निकाल सकते हैं। तो कीमत में प्रतिशत परिवर्तन हम कैसे निकालेंगे, कीमत में परिवर्तन कितना हुआ इसको हम लिखेंगे डेल्टा पी अपॉन परिवर्तन से पहले वाली कीमत को हम लिखेंगे पी और इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, हंड्रेड से। तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, कीमत में प्रतिशत परिवर्तन। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, मांग की कीमत लोच को ज्ञात कर सकते हैं। अब देखो हम देखते हैं मांग की लोच की श्रेणियां, ठीक है, मांग की लोच की जो श्रेणियां होती हैं वो कितनी होती हैं, पांच होती है, ठीक है। मांग की लोच की कितनी श्रेणियां होती हैं, पांच श्रेणियां होती है, ठीक है। पांच श्रेणियों का मतलब क्या हो गया कि देखिए कीमत में परिवर्तन होने से वस्तु की मांग में जो परिवर्तन होगा उसमें कुल पांच स्थितियां बन सकती हैं।
पहली स्थिति क्या हो सकती है कि वस्तु की जो कीमत है, प्राइस, उसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं हो, कीमत क्या रहे, स्थिर। और वस्तु की जो मांग है, डिमांड है, वो क्या हो, या तो बढ़े या घटे। एक स्थिति ये हो सकती है। दूसरी स्थिति हमारी हो सकती है कि कीमत जो है वो या तो बढ़े या घटे, लेकिन वस्तु की जो मांग है, डिमांड, वो क्या रहे, स्थिर। तो दूसरी स्थिति ये हो सकती है। तीसरी स्थिति हमारी कौन सी हो सकती है कि वस्तु की कीमत जो है उसमें माना कि 10% का परिवर्तन हो जाए और वस्तु की जो मांग है उसमें भी 10% का परिवर्तन हो जाए, मतलब दोनों में समान अनुपात में परिवर्तन हो जाए। तीन स्थितियां हो गई हैं। चौथी स्थिति हमारी क्या हो सकती है कि वस्तु की जो कीमत है उसमें ज्यादा परिवर्तन हो, किसकी तुलना में, मांग की तुलना में। जैसे कीमत में अगर 10% का परिवर्तन हो और मांग में कितना प्रतिशत परिवर्तन हो, माना कि 5% का ही परिवर्तन हो। और पांचवी स्थिति कौन सी हो सकती है, कीमत में अगर 10% का परिवर्तन हो लेकिन मांग में ज्यादा परिवर्तन हो, माना कि 20% का। तो कीमत में परिवर्तन और मांग में परिवर्तन की तुलना करें तो ये पांच स्थितियां हो सकती हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, मांग की लोच की श्रेणियां कहते हैं। ठीक है, सबसे पहले अगर हम इस डायग्राम में देखें तो ये डायग्राम हमारा क्या बताता है कि वस्तु की कीमत चाहे ओ से लेके पी तक हो, या कीमत बढ़ भी जाए या कीमत घट भी जाए, लेकिन मांग क्या है आपकी, स्थिर है, ओ से लेके क्यू है। तो जब कीमत में कमी या वृद्धि से मांग में कोई परिवर्तन नहीं होता है, मांग स्थिर रहती है, तो इसको हम क्या कहते हैं, पूर्णतया बेलोचदार मांग। ई बराबर क्या हो गया आपका, शून्य। ठीक है, ई क्या है आपका, Elasticity लोच, और मांग की लोच किसके बराबर है, शून्य। इसका मतलब क्या हुआ, कीमत में कितना ही परिवर्तन हो जाए मांग में बिल्कुल परिवर्तन नहीं होता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, ई बराबर जीरो। और ई बराबर जीरो को हम क्या कहेंगे, पूर्णतया, ठीक है, पूर्णतया बेलोचदार मांग। ठीक है, पूर्णतया बेलोचदार मांग कहेंगे इसको। ठीक है, ये आपकी पहली स्थिति हो गई है। अब दूसरा डायग्राम हम देखते हैं। इसमें अगर आप देखो तो वस्तु की कीमत कितनी है, ओ से लेके पी तक है। ठीक है, कीमत क्या है, ओ से लेके पी, और मांग कितनी है, माना कि ओ से लेके क्यू तक है। चाहे मांग बढ़ के क्यू वन हो जाए, चाहे मांग घट के क्यू टू हो जाए, कीमत स्थिर है, कीमत में अगर कोई परिवर्तन नहीं होता है। ठीक है, दूसरी स्थिति हम क्या बता रहे हैं कि कीमत में अगर किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं है, कीमत क्या है, स्थिर, लेकिन मांग जो है वो कितनी भी घटे या बढ़े, मांग में कितना परिवर्तन हो रहा है, अनंत। तो इसको हम क्या कहेंगे, मांग की लोच क्या है, अनंत लोचदार है। और अनंत लोचदार को हम क्या कह सकते हैं, पूर्णतया, पूर्णतया लोचदार। ठीक है, पूर्णतया लोचदार में हमने क्या देखा है कि कीमत में कोई परिवर्तन नहीं हो, मांग में कितना ही परिवर्तन हो जाए, मांग कितनी भी बढ़े कितनी भी घटे, कीमत में अगर कोई परिवर्तन नहीं हो। तीसरी स्थिति देखिए हमारी इस डायग्राम में है, ठीक है, जिसमें हमने देखा था कि किसी वस्तु की कीमत में अगर 10% का परिवर्तन हो तो उस वस्तु की मांग में भी कितना परिवर्तन हो, 10% का। जितना परिवर्तन कीमत में होता है, जिस अनुपात में कीमत में परिवर्तन होता है उसी अनुपात में अगर मांग में परिवर्तन होता है तो इसको हम क्या कहते हैं, मांग की लोच कैसी है, इकाई लोचदार कहेंगे। ठीक है, मांग की लोच एक के बराबर है। ठीक है, मांग की लोच एक के बराबर कब होती है, जितना प्रतिशत परिवर्तन कीमत में होता है उतना ही प्रतिशत परिवर्तन मांग में अगर हो जाए। चौथी स्थिति हमारी कौन सी हो सकती है, मांग की लोच इकाई से अधिक। ठीक है, और इकाई से अधिक को हम क्या कह सकते हैं, E is greater than one, इकाई से अधिक या इकाई से अधिक को हम कह सकते हैं अत्यधिक लोचदार। ठीक है, और अत्यधिक लोचदार में क्या होगा देखिए, जब कीमत की तुलना में मांग में परिवर्तन ज्यादा हो, जैसे किसी वस्तु की कीमत अगर 10% का परिवर्तन हो जाए, ठीक है, कीमत में कितना परिवर्तन हो जाए, 10%, लेकिन उस वस्तु की मांग में कितना परिवर्तन हो जाए, 10% से ज्यादा, माना कि 20% का, तो इसको हम क्या कहेंगे, अत्यधिक लोचदार। देखिए मांग के नियम में आपने पढ़ा था कि कीमत और मांग के बीच में विपरीत संबंध पाया जाता है, वो विपरीत संबंध यहाँ पे भी रहेगा। जैसे कि कीमत अगर वस्तु की 10% बढ़ जाती है तो उसकी मांग जो है अगर 20% घट जाए, ठीक है, कीमत में कितना परिवर्तन हुआ, 10% का, 10% बढ़ गई है, और मांग में कितना परिवर्तन हुआ, 20% का, 10% कीमत बढ़ने से मांग 20% कम हो गई है, तो इसको हम क्या कहते हैं, अत्यधिक लोचदार मांग कहेंगे। और पांचवी स्थिति जो हो सकती है वो कौन सी है, मांग की लोच इकाई से कम लोचदार। ठीक है, मांग की लोच क्या है, इकाई से कम लोचदार, या इसको हम अत्यधिक बेलोचदार कह सकते हैं, अत्यधिक बेलोचदार। ठीक है, देखो बेलोच का मतलब क्या हो गया, मांग में कम परिवर्तन, लोचदार का मतलब मांग में ज्यादा परिवर्तन। तो अत्यधिक बेलोचदार में क्या होगा, तो वस्तु की कीमत में अगर 10% का परिवर्तन हो और उस वस्तु की मांग में 5% का ही परिवर्तन हो, जैसे वस्तु की कीमत अगर 10% बढ़ जाए और उस वस्तु की मांग 5% कम हो जाए, क्योंकि मांग और कीमत के बीच में विपरीत संबंध होता है। तो जब कीमत की तुलना में मांग में प्रतिशत परिवर्तन कम होता है तो इसको हम क्या कहते हैं, अत्यधिक बेलोचदार मांग कहेंगे। ठीक है, तो ये मांग की लोच की पांच श्रेणियां होती हैं। कौन कौन सी होती हैं, मांग की लोच ई बराबर अनंत, इसका क्या मतलब हुआ, कीमत घटे या बढ़े, सॉरी कीमत स्थिर रहे और मांग जो है कितनी भी घटे या बढ़े, मांग में कितना भी परिवर्तन हो सकता है कीमत के स्थिर रहने पर। दूसरा हमने देखा था ई बराबर जीरो का मतलब क्या हो गया, कीमत जो है वो घटे या बढ़े लेकिन वस्तु की जो मांग है वो क्या रहती है, स्थिर। मांग में कितना परिवर्तन हो, बिल्कुल नहीं, मतलब शून्य। मांग में जीरो परिवर्तन हो रहा है तो इसको हम कहेंगे ई बराबर जीरो, पूर्णतया बेलोचदार। मांग में अनंत परिवर्तन हो सकता है तो इसको हम कहेंगे ई बराबर अनंत, पूर्णतया लोचदार। तीसरी स्थिति ई बराबर एक, ठीक है, इकाई लोचदार किसे कहेंगे, जितना परिवर्तन कीमत में होता है उतना ही परिवर्तन मांग में होता है। ई इकाई से ज्यादा, इसको हम कहते हैं अत्यधिक लोचदार। मांग में ज्यादा परिवर्तन को हम क्या कहेंगे, अत्यधिक लोचदार। कीमत में 10% का परिवर्तन और मांग में 20% का परिवर्तन। और पांचवी होती है इकाई से कम, ठीक है, इकाई से कम का मतलब मांग में कम परिवर्तन हो रहा है, किसकी तुलना में, कीमत की तुलना में। अगर कीमत में 10% का परिवर्तन होता है तो मांग में कितना परिवर्तन होता है, 5%। कीमत अगर 10% बढ़ती है तो मांग अगर 5% कम हो जाती है तो इसको हम क्या कहेंगे, मांग की लोच इकाई से कम है, ठीक है, अत्यधिक बेलोचदार है। तो ये पांच प्रकार की श्रेणियां होती हैं। अब देखिए मांग की जो कीमत लोच होती है वो दो कारक, दो तत्वों के ऊपर मुख्य रूप से निर्भर करती हैं। बहुत सारे तत्व हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपकी जो NCERT की बुक है इसमें मुख्य रूप से दो तत्व लिखे हैं। कौन कौन सा, वस्तु की प्रकृति और दूसरा वस्तु के निकट स्थानापन्न वस्तु की उपलब्धता। देखिए मांग की लोच का मैंने आपको बताया था कि मांग की लोच में आपको क्या बताना है कि कीमत में परिवर्तन की तुलना में मांग में कितना परिवर्तन होता है, मांग में ज्यादा परिवर्तन होता है, कम परिवर्तन होता है या मांग में बिल्कुल परिवर्तन नहीं होता है। किस प्रकार की स्थिति, पांच स्थितियां जो होती है वो मैंने आपको ऊपर बताई थी। अब देखिए मांग की लोच किस प्रकार की होगी तो उससे कौन कौन से तत्व प्रभावित करते हैं। तो सबसे पहला जो तत्व हम पढ़ेंगे वो कौन सा है, वस्तु की प्रकृति, ठीक है। मांग की लोच को प्रभावित करने वाला सबसे पहला तत्व आपका कौन सा है, वस्तु की प्रकृति, मतलब वस्तु किस प्रकार की है। तो वस्तु सबसे पहले जो इसका प्रकार वस्तु का हम देखें वो वस्तु कौन सी हो सकती है, अनिवार्य वस्तु या आवश्यक, ठीक है। आवश्यक वस्तुएं कौन सी होती हैं, ऐसी वस्तुएं जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक होती है, जैसे कि आपका खाद्य पदार्थ हो गए, खाना हो गया, ठीक है, यह आवश्यक होता है। तो आवश्यक वस्तुएं क्या करेगी, किसी वस्तु की मांग को किस मांग की लोच कैसे निर्धारित होगी कि देखिए आवश्यक वस्तु के संदर्भ में अगर आप देखोगे तो अगर खाद्य पदार्थ महंगे हो जाएंगे, अगर उनकी कीमत बढ़ जाएगी तो भी उनकी मांग में कमी नहीं आएगी, मांग के ऊपर ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो हम क्या कहेंगे, मांग की लोच किस प्रकार की है, बेलोचदार है। ठीक है, आपको ध्यान रखना है। देखिए लोचदार और बेलोचदार का मतलब क्या हो गया, बेलोचदार का मतलब हुआ कि कीमत में परिवर्तन से मांग पे कम प्रभाव पड़ता है। मांग पे अगर प्रभाव कम पड़ता है इसको हम क्या कहेंगे, बेलोचदार। तो आवश्यक वस्तुओं के संदर्भ में क्या होगा, अगर इनकी कीमतें बढ़ भी जाए तो भी मांग पे ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर खाद्य पदार्थ सस्ते हो जाएंगे तो भी ऐसा नहीं है कि लोग उनको ज्यादा मात्रा में खाने लग जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। मतलब इनकी जो मांग होगी वो एक तरह से क्या होगी, ज्यादा प्रभावित नहीं होगी। इसलिए हम क्या कहेंगे, मांग की लोच किस प्रकार की है, बेलोचदार है। दूसरा हमारा जो है वो है आपका प्रतिष्ठा सूचक वस्तुएं। ठीक है, जो व्यक्ति की प्रतिष्ठा को बताती हैं। सॉरी, यहाँ पे हम ले लेते हैं दूसरा आरामदायक वस्तु ले लेते हैं, आरामदायक। और तीसरा हम ले लेंगे विलासिता की वस्तुएं, लग्जरी आइटम। ठीक है, देखो पहला आपका कौन सा था, अनिवार्य वस्तुएं, आवश्यक वस्तुएं। अब देखो विलासिता वस्तुओं की अगर हम बात करें तो विलासिता वस्तुएं जैसे कि आपका हो गया एयर कंडीशनर हो गया, ठीक है, एसी हो गया, जैसे अच्छे महंगा भवन हो गया, जैसे बिल्डिंग हो गई, अच्छी बिल्डिंग, ठीक है, या फिर सोने चांदी हो गया जैसे। तो विलासिता वाली वस्तुओं के संदर्भ में अगर हम देखते हैं तो क्या होगा, अगर इनकी कीमत बढ़ जाएगी तो लोग क्या करेंगे, अब इनको कम खरीदेंगे, जिससे इसकी मांग क्या होगी, कम हो जाएगी, क्योंकि ये हमारे जीवन के लिए अनिवार्य नहीं है। अगर हमारे घर में एसी नहीं होगा तो भी कोई ऐसी दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, ऐसा नहीं कि अगर एसी हम अपने घर में नहीं लगाएंगे तो हम जी नहीं पाएंगे, मर जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। मतलब ये विलासिता वाली वस्तुएं होती है और इनका प्रयोग लोग कब करते हैं, जब इनकी कीमतें कम हो जाती हैं, और कीमत अगर बढ़ जाएगी तो लोग क्या करेंगे, इनकी मांग कम कर देंगे। तो विलासिता वस्तुओं के बारे में अगर हम देखें, कीमत में परिवर्तन से मांग पे ज्यादा प्रभाव पड़ता है, मांग परिवर्तित हो जाती है, इसलिए यहाँ पे मांग की लोच कैसी होगी, लोचदार होगी। ठीक है, विलासिता वस्तुओं में मांग की लोच कैसी होगी, लोचदार होगी, इकाई से अधिक हम कह सकते हैं। और आरामदायक वस्तुओं के संदर्भ में अगर हम देखें, ठीक है, आरामदायक वस्तुओं में आपका आ गया जैसे कि कूलर आ गया, तो इसके संदर्भ में अगर हम देखें आय में जितना परिवर्तन होता है उसी अनुपात में मांग में परिवर्तन होता है, इसलिए आरामदायक वस्तुओं के संदर्भ में अगर हम देखेंगे तो जो मांग की लोच होती है वो कितनी होती है, इकाई के बराबर होती है। ठीक है, जितना परिवर्तन कीमत में होगा, जिस अनुपात में कीमत में परिवर्तन होता है सामान्यतः उसी अनुपात में मांग में परिवर्तन होता है। तो ये वस्तु की प्रकृति के बारे में हो गया। दूसरा है हमारा वस्तु के निकट स्थानापन्न वस्तु की उपलब्धता। ठीक है, स्थानापन्न वस्तुओं की उपलब्धता। तो देखिए अगर किसी वस्तु की स्थानापन्न वस्तु उपलब्ध है तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, स्थानापन्न उपलब्ध होने के संदर्भ में क्या होगा कि जैसे कचौरी अगर महंगी हो जाती है और कचौरी की स्थानापन्न वस्तु समोसा उपलब्ध है, तो इसका मतलब क्या हो गया, एक वस्तु की कीमत अगर बढ़ जाएगी तो लोग क्या करेंगे, दूसरी वस्तु का प्रयोग बढ़ा देंगे। इसका मतलब जिस वस्तु की कीमत बढ़ी उसकी मांग क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, मतलब उसकी मांग प्रभावित हो रही है। तो किसी वस्तु के अगर स्थानापन्न उपलब्ध हैं तो मांग की लोच कैसी होगी, लोचदार होगी, क्योंकि कीमत में परिवर्तन से लोग अब क्या करेंगे, उसकी मांग को घटा बढ़ा सकते हैं। ठीक है, सस्ती हो जाएगी तो लोग उसका प्रयोग बढ़ा देंगे, महंगी हो जाएगी तो उसका प्रयोग कम कर देंगे। तो स्थानापन्न उपलब्ध है तो मांग की लोच कैसी होगी, लोचदार। लेकिन स्थानापन्न उपलब्ध नहीं है तो मांग की लोच कैसी होगी, बेलोचदार। अगर बिजली की रेट बढ़ जाए, ठीक है, बिजली की रेट अगर बढ़ जाएगी तो क्या होगा, तब भी हमको उसी बिजली का प्रयोग करना है। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तो हम हमारे एक ही है। इसका मतलब क्या हो गया, अगर स्थानापन्न उपलब्ध नहीं है तो क्या होगा, वो चीज अगर महंगी हो जाएगी, उसकी प्राइस बढ़ जाती है, तब भी हमको उसी का प्रयोग करना पड़ेगा। जैसा कि गैस सिलेंडर है, ठीक है, तो गैस सिलेंडर का कोई स्थानापन्न उपलब्ध नहीं है। ठीक है, वर्तमान समय में अगर हम देखें शहरी क्षेत्रों में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अगर गैस सिलेंडर महंगा हो जाएगा तब भी क्या होगा, हमको खाना बनाने के लिए गैस सिलेंडर का ही प्रयोग करना पड़ेगा, चाहे वो पांच सौ रुपए में मिले, चाहे वो हजार रुपए मिले, चाहे वो बारह सौ रुपए मिले। इसका मतलब क्या हो गया, उसका स्थानापन्न उपलब्ध नहीं है। तो स्थानापन्न उपलब्ध नहीं होगा तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, मांग की लोच क्या होगी, बेलोचदार, क्योंकि अगर वो महंगा हो जाएगा तब भी हमको उसी का प्रयोग करना पड़ेगा। जैसे कि आपकी बाइक है, कार है, उसमें पेट्रोल वाली है, अब पेट्रोल की कीमत माना कि सौ रुपए है, ठीक है, अगर सौ रुपए से बढ़ के वो एक सौ बीस हो जाए तब भी हमको अपनी बाइक में, कार में वही पेट्रोल भराना पड़ेगा। अगर डेढ़ सौ रुपये हो जाएगी तब भी क्या होगा, हमको उसी का प्रयोग करना पड़ेगा। ऐसा नहीं पेट्रोल की जगह हम डीजल यूज कर रहे हैं, ठीक है, मतलब ये एक तरह से इसकी स्थानापन्न उपलब्ध नहीं है, और स्थानापन्न उपलब्ध नहीं हो तो क्या होगा, महंगी होने पर भी हमको उसी का प्रयोग करना पड़ेगा, मतलब मांग प्रभावित नहीं हो रही, मांग पे ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ा, इसलिए मांग की लोच कैसी होगी, बेलोचदार होगी। अब देखो मांग की लोच मापने की जो विधियां हैं उसके बारे में मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है, वो भी आप अगर देखना चाहें तो देख सकते हैं। कि इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी जिसका क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है कि देखिए मांग की लोच अगर इकाई के बराबर होती है, ठीक है, मांग की लोच इकाई के बराबर, इसका मतलब क्या हो गया, जितना परिवर्तन कीमत में होता है उसी अनुपात में मांग में परिवर्तन होता है। और ऐसी स्थिति में जो हमारा मांग वक्र है उसका आकार किस प्रकार से बनता है, इस आकार को हम क्या कहते हैं, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। हिंदी में इसको हम कहेंगे आयताकार ठीक है, आयताकार अधिंद्र या कहीं कहीं पर आयताकार अतिपरवलय भी लिखा हो सकता है। ठीक है, आयताकार हाइपरबोला। इंग्लिश में भी आपको ध्यान रखना है कि जब मांग की लोच इकाई के बराबर होती है, E is equal to one, इसका मतलब क्या हो गया, जो हमारा मांग वक्र है वो किस प्रकार से बनेगा, आयताकार अतिपरवलय या आयताकार हाइपरबोला या रेक्टेंगुलर हाइपरबोला जिसको इंग्लिश में कहा जाता है। और क्या दर्शाता है, जिस अनुपात में कीमत में परिवर्तन होता है उसी अनुपात में मांग में परिवर्तन होता है। ठीक है, ये जो दोनों बॉक्स हैं, ये वाला और ये वाला, ये क्या है, बराबर। ये किसको दर्शा रहा है, कीमत में परिवर्तन को, और ये किसको दर्शा रहा है, मांग में परिवर्तन को। और जब मांग की लोच इकाई के बराबर होती है, इसका मतलब क्या होता है, जिस अनुपात में कीमत में प्रतिशत परिवर्तन जिस अनुपात में हो रहा है, मांग में परिवर्तन भी उसी अनुपात में होता है। अब हम पढ़ेंगे पूर्ति की कीमत लोच। जिस प्रकार से हमने मांग की कीमत लोच पढ़ी थी, उसी प्रकार से पूर्ति की कीमत लोच भी हो सकती है। उसकी परिभाषा का जो तरीका है वो भी सेम वही रहेगा। ठीक है, तो प्राइस Elasticity ऑफ सप्लाई, पूर्ति की कीमत लोच। तो किसी वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन होने से उस वस्तु की पूर्ति में जो पूर्ति में प्रतिशत परिवर्तन होता है उसे हम क्या कहेंगे, पूर्ति की कीमत लोच कहेंगे। और इसका फॉर्मूला आपका क्या बन जाएगा, किसी वस्तु की पूर्ति मात्रा में प्रतिशत परिवर्तन, ठीक है, अपॉन उस वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन। ठीक है, ये इसका सूत्र बन जाएगा। पूर्ति की कीमत लोच ज्ञात करने का सूत्र क्या हो गया, किसी वस्तु की पूर्ति मात्रा में प्रतिशत परिवर्तन में कीमत में प्रतिशत परिवर्तन का अगर हम भाग दे देंगे तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, पूर्ति की कीमत लोच। और जिस प्रकार से हमने पूर्ति का नियम पढ़ा था तो कीमत और पूर्ति के बीच में धनात्मक संबंध पाया जाता है, उसी तरीके से वो जो धनात्मक संबंध है वो यहाँ पे भी बना रहेगा कीमत और पूर्ति में। जैसे कि कीमत में अगर 10% की वृद्धि हो जाए और उस वस्तु की जो पूर्ति है वो 10% बढ़ जाए, 10% भी बढ़ सकती है, 5% भी बढ़ सकती है, 20% भी बढ़ सकती है, 25% भी बढ़ सकती है, कितना भी हो सकता है। मतलब कीमत में परिवर्तन से उस वस्तु की पूर्ति में कितना परिवर्तन हुआ है उसका माप करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, पूर्ति की लोच। और पूर्ति की कीमत लोच ज्ञात करने का हमारा ये फॉर्मूला बन गया है। यहाँ पहले जो हमने फॉर्मूला पढ़ा था वही हो सकता है। पूर्ति को हमने अगर क्वांटिटी को डेल्टा क्यू लिख दिया तो पूर्ति मात्रा में परिवर्तन अपॉन पूर्ति में प्रारंभिक पूर्ति कितनी है, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, और इसमें हम डिवाइड कर देंगे किसका, कीमत में कितना परिवर्तन हुआ अपॉन पहले कीमत कितनी थी, मल्टीप्लाई गुणा कर देंगे इसको हम किससे, 100 से। तो इससे हमारे पास में क्या आ जाएगा, पूर्ति की कीमत लोच आ जाएगी।
और पूर्ति की कीमत लोच के बारे में आपको उसको मापने की जो ज्यामितीय विधि है उसके बारे में आपको ध्यान रखना है कि देखिए पूर्ति की जो लोच है उसमें भी पांच प्रकार की श्रेणियां हो सकती हैं, लेकिन मुख्य रूप से ज्यामितीय विधि द्वारा हम क्या कर सकते हैं, तीन श्रेणियों को ही माप सकते हैं। अब देखिए जो पूर्ति वक्र है उसका आकार हमने पढ़ा था कि कैसा होता है, धनात्मक ढाल का। अब देखिए ये जो पूर्ति वक्र है अगर मूल बिंदु से प्रारंभ होता है, ठीक है, मूल बिंदु मतलब यहां से अगर प्रारंभ होता है, ये देखिए मूल बिंदु से अगर प्रारंभ होता है, इसका मतलब पूर्ति की लोच क्या होगी, एक के बराबर। ये आपको याद रखना है कि पूर्ति वक्र अगर मूल बिंदु से प्रारंभ होता है, ठीक है, मूल बिंदु का मतलब आपका यहां से अगर प्रारंभ होता है, मूल बिंदु से अगर प्रारंभ होता है तो पूर्ति की लोच क्या होगी, एक के बराबर होगी। इकाई लोचदार पूर्ति इसको हम कहेंगे, इकाई लोचदार, ठीक है। पूर्ति की लोच कैसी है, इकाई लोचदार कब होती है, जब पूर्ति वक्र मूल बिंदु से प्रारंभ होता है। अब पूर्ति की लोच जो है वो इकाई से अधिक जो है, ठीक है, इकाई से अधिक हम कब कहेंगे, इकाई से अधिक जब पूर्ति वक्र हमारा ओ वाई अक्ष से प्रारंभ होता है, ठीक है, ये हमारा ओ वाई अक्ष है इस साइड में, ठीक है, ये आपका ओ वाई अक्ष है और ये हमारा है ओ एक्स। तो इस ओ वाई से अगर प्रारंभ होता है, इस वाले भाग से कहीं से भी आपका पूर्ति वक्र अगर प्रारंभ हो रहा है, जैसे कि ये हमारा प्रारंभ हो गया, ठीक है, ओ वाई अक्ष से अगर पूर्ति वक्र प्रारंभ होता है तो ये किसको दर्शाएगा, पूर्ति की जो लोच है वो क्या है, इकाई से अधिक। लेकिन ये जो नीचे वाला अक्ष है, ये वाला, इसको हम कहते हैं ओ एक्स अक्ष। तो जब पूर्ति वक्र इस ओ एक्स अक्ष से प्रारंभ होता है, जैसे कि ये हो रहा है, ठीक है, तो इसको हम क्या कहेंगे, पूर्ति की लोच क्या है, इकाई से कम। तो ये तीन बातें आपको मुख्य रूप से ध्यान रखनी है कि पूर्ति की जो लोच है वो इकाई के बराबर कब होती है, जब पूर्ति वक्र मूल बिंदु से प्रारंभ होता है। जब ओ एक्स अक्ष से प्रारंभ होता है तो पूर्ति की लोच इकाई से कम होगी। ओ वाई अक्ष से अगर पूर्ति वक्र प्रारंभ होता है तो पूर्ति की लोच क्या होती है, इकाई से अधिक, ठीक है। इकाई से अधिक का मतलब क्या हो गया, कीमत की तुलना में पूर्ति मात्रा में आनुपातिक परिवर्तन ज्यादा हुआ है। E इक्वल टू वन का मतलब क्या हो गया, जिस अनुपात में कीमत में परिवर्तन हुआ है पूर्ति मात्रा में भी उसी अनुपात में परिवर्तन हुआ। और E is less than one का मतलब कीमत में जो आनुपातिक परिवर्तन हुआ है पूर्ति में उसकी तुलना में कम प्रतिशत परिवर्तन हुआ है। अब देखिए पूर्ति की जो लोच होती है उसे मुख्य रूप से जो तत्व प्रभावित करते हैं उसमें आपको ध्यान रखना है, समय तत्व का आपको ध्यान रखना है।
ठीक है, पूर्ति की लोच को प्रभावित करने वाला जो महत्वपूर्ण तत्व है वो कौन सा है? समय। ठीक है, और समय की अगर हम बात करें तो दीर्घकालीन अगर समय है, समय कौन सा हो सकता है? या तो दीर्घकालीन होगा या फिर होगा अल्पकालीन समय। तो दीर्घकालीन समय में क्या होता है कि किसी भी वस्तु की पूर्ति को हम बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। ठीक है, दीर्घकालीन समय का मतलब वस्तु की पूर्ति को घटाया भी जा सकता है, बढ़ाया भी जा सकता है, तो परिवर्तन कर सकते हैं। इसका मतलब पूर्ति की लोच क्या होगी? इकाई से अधिक। जैसे कि अभी हम देखें कि टमाटर महंगे हो गए, अब टमाटर की पूर्ति को हम एकदम तो बढ़ा ही नहीं सकते हैं। ठीक है, नई फसल आएगी जब तक क्या होगा, चार पांच छह महीनों का टाइम लगेगा, तो दीर्घकाल में उसको हम बढ़ा सकते हैं। लेकिन अल्पकाल में अब अचानक कीमत बढ़ गई, अब तो उसको बढ़ा ही नहीं जा सकता है। ठीक है, तो मांग की लोच कैसी होगी अल्पकाल में? इकाई से कम। ठीक है, अल्पकाल में क्या होता है, किसी वस्तु की पूर्ति को बढ़ाया नहीं जा सकता है। ठीक है, आवश्यकता अनुसार पूर्ति में परिवर्तन नहीं कर सकते, इसलिए मांग की लोच क्या होगी? बेलोचदार होगी, इकाई से कम। लेकिन दीर्घकाल में हम क्या कर सकते हैं, पूर्ति को बढ़ा सकते हैं। टमाटर अभी महंगे हैं तो चार पांच महीने बाद में हम उसकी पूर्ति को बढ़ा सकते हैं। अभी उसकी फसल बो देंगे, चार पांच महीने बाद में टमाटर आ जाएंगे, तो उसमें उनकी कीमत धीरे धीरे क्या हो जाएगी, कम। इसका मतलब जो समय तत्व होता है वो पूर्ति की लोच को प्रभावित करता है। इसी तरीके से देखिए वस्तु की जो प्रकृति होती है वो भी प्रभावित करेगी। ठीक है, वस्तु किस प्रकार की है, जैसे कि शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुएं हैं। ठीक है, तो शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुओं के संदर्भ में क्या होगा, ठीक है, कि कीमत में अगर कोई ज्यादा परिवर्तन नहीं होता है तो भी उत्पादकों को क्या करना पड़ेगा, कीमत कम हो जाए तो भी अपना जो माल है उनको बेचना पड़ेगा। ठीक है, तो शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुओं के संदर्भ में जो पूर्ति की लोच होती है वो किस प्रकार की होगी, बेलोचदार होगी, क्योंकि अब उनकी पूर्ति करना आवश्यक होता है। ऐसा नहीं कि उनको हम अधिक समय तक बचा के रख सकते, नहीं तो वो खराब हो जाएगी। और टिकाऊ वस्तु अगर हैं, ठीक है, टिकाऊ वस्तुओं का प्रयोग हम क्या कर सकते हैं, लंबे समय तक कर सकते हैं और इनको स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो इनकी कीमत अगर कम होगी, लोग नहीं बेचना चाहेंगे, ठीक है, तो इस स्थिति में क्या होगा, इनकी जो मांग की लोच है वो कैसी होगी, लोचदार। तो आपको ध्यान रखना है कि टिकाऊ वस्तुओं के संदर्भ में उनको स्टोर कर सकते हैं, इसलिए इनकी लोच क्या होगी, पूर्ति की लोच लोचदार होगी। ठीक है, लेकिन जब इनकी कीमत ज्यादा होगी तभी उत्पादक क्या करेंगे, उसको बेचेंगे। लेकिन शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुओं के संदर्भ में अगर हम देखें तो इनकी कीमत कम होगी, तो ऐसा नहीं कि इनकी पूर्ति कम हो जाएगी, तो भी क्या होगा, इनको बेचना पड़ता है, नहीं तो ये क्या होगी, खराब हो जाती है। जैसे कि सब्जियां हैं, सब्जियों को अधिक समय तक नहीं रख सकते हैं। आज अगर उनकी कीमत कम मिल रही है माना कि, ठीक है, कि टमाटर माना कि पांच रुपए किलो आज हो गए, तो किसान सोचेगा कि नहीं हम तो एक महीने बाद बेचेंगे, महंगा हो जाएगा। ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुएं हैं। तो शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तु के संदर्भ में पूर्ति की लोच कैसी होगी, बेलोचदार। लेकिन टिकाऊ वस्तुओं को स्टोर कर सकते हैं, इसलिए टिकाऊ वस्तुओं के संदर्भ में पूर्ति की लोच क्या होगी, लोचदार होगी। तो आज की क्लास में इतना ही, धन्यवाद।